Principles of Systematics module 131, independent T test और two sample T test. Two sample T test के अंदर हम दो सैंपल्स को कंपेयर करते हैं, उनके मीन्स को कंपेयर करते हैं। और टू सैंपल टी टेस्ट के लिए ज़रूरी नहीं है कि एंटिटीज सेम हो, इसके अंदर सैंपल साइज सेम भी हो सकता है, सैंपल साइज फ़र्क भी हो सकता है। हम एक एग्जाम्पल के साथ इस टेस्ट को समझते हैं। हम एक हाइपोथेसिस को टेस्ट करना चाहते हैं। हाइपोथेसिस क्या है? Test the hypothesis that mean height of plants randomly selected from two fields are same. दो फील्ड से हमने रैंडमली कुछ पौधे सिलेक्ट किए, हम उनके मीन्स को कंपेयर करना चाहते हैं और हमारी हाइपोथेसिस ये है कि उनके जो मीन्स हैं वो बराबर हैं। ये हमारी नल हाइपोथेसिस है। अब इस स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो यहाँ हमारे पास दो सैंपल्स हैं। पहला जो सैंपल फील्ड वन का जो डाटा है वो ये है, यहाँ पे जो वैल्यूज हैं 10, 15, 20, 25 एंड 30। इसी तरीके से जो दूसरा फील्ड है उसकी जो वैल्यूज हैं वो 4, 8, 10, 15 एंड 10। पहला जो सैंपल है उसको हमने x1 कहा और जो दूसरा सैंपल है उसको हमने x2 कहा। अब क्योंकि दोनों सैंपल्स इंडिपेंडेंट हैं और इसके ऊपर हम two sample T test apply कर सकते हैं। टू सैंपल टी टेस्ट का फॉर्मूला स्लाइड के अंदर दिया है, x bar one minus x two bar divided by variance one divided by n plus variance two divided by n two. यहाँ पे n नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस हैं सैंपल वन की और n two number of observation sample two की। अब इसको कंप्यूट करने के लिए अगर आप ये टेबल देखें तो x1 sample one था, x2 हमारा सैंपल टू है। हमने क्या किया, इन सब का समेशन x1 हमारे पास 100 आ गया, इन सब का सम किया। इसी तरीके से समेशन x2 हमारे पास 47 आ गया। उसके बाद हमने जो x1 sample था इसका स्क्वायर लिया तो ये हमारे पास डिफरेंट वैल्यूज आई। इसी तरीके से x2 जो हमारा सैंपल था उनका भी हमने स्क्वायर लिया और ये हमारे पास डिफरेंट वैल्यूज आ गई। उसके बाद इन सब का भी हमने सम कर लिया। इसी तरीके से जो एक्स टू सैंपल था इसका स्क्वायर करने के बाद इसका भी हमने सम कर लिया। अब नेक्स्ट स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो पहले हमने वेरिएंस वन मालूम किया। वेरिएंस वन हमारे पास आया सिक्सटी टू। इसी तरीके से हमने वेरिएंस टू मालूम किया, वेरिएंस टू हमारे पास आया फिफ्टीन पॉइंट एट। ये जो हमारे पास वेरिएंस वन और वेरिएंस टू थे इनको हमने इस फॉर्मूले के अंदर पुट कर दिया। दोनों जो सैंपल्स थे वहां पे n का नंबर फाइव था, इस वजह से यहाँ पे फाइव और फाइव आया। इसको सॉल्व करने के बाद हमारे पास जो वैल्यू आई वो आई टू पॉइंट सिक्स एट। ये जो हमारे पास टू पॉइंट सिक्स एट वैल्यू आई है ये कैलकुलेटेड वैल्यू है। हमारी नल हाइपोथेसिस ये थी कि जो सैंपल वन है वो सैंपल टू के बराबर है, यानी उसके मीन्स के अंदर फर्क नहीं है। और हमारी कैलकुलेटेड वैल्यू क्या आई, कैलकुलेटेड वैल्यू टू पॉइंट सिक्स एट आई। अब हमने दोनों सैंपल्स के इंडिपेंडेंटली डिग्री ऑफ फ्रीडम निकाले। पहला सैंपल टोटल नंबर फाइव था, एन माइनस वन किया, फोर आ गया। दूसरा जो सैंपल था उसमें भी एन माइनस वन फोर, टोटल हमारा दोनों को प्लस करने के बाद जो डिग्री ऑफ फ्रीडम आया वो एट आया। अब हम टी टेबल के अंदर वैल्यू देखेंगे। जब टी टेबल के अंदर एट डिग्री ऑफ फ्रीडम के सामने हमने वैल्यू देखी तो वैल्यू आई हमारे पास टू पॉइंट फाइव, जबकि हमारी जो कैलकुलेटेड वैल्यू है वो टू पॉइंट सिक्स एट है। हमारी कैलकुलेटेड वैल्यू हमारे जो टेबल की स्टैंडर्ड वैल्यू है जिसको हम क्रिटिकल वैल्यू कहते हैं उससे बड़ी है। इसका मतलब ये है कि दोनों जो सैंपल्स के मीन्स हैं उसके अंदर स्टैटिस्टिकली सिग्निफिकेंट डिफरेंस मौजूद है। जबकि हम क्या कह रहे थे, हमारी हाइपोथेसिस क्या थी, हमारी हाइपोथेसिस ये थी कि सैंपल वन का मीन सैंपल टू के मीन के बराबर है, लेकिन जो टी टेस्ट की स्टैटिस्टिक्स है उसकी बेस के ऊपर जो रिजल्ट आया वो ये है कि दोनों के मीन्स के अंदर डिफरेंस है। तो based on the statistics of T test our null hypothesis is rejected.